नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 29 अगस्त के द हिंदू समाचार पत्र में आए कुछ महत्वपूर्ण समाचारों का विश्लेषण करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का समाचार विश्लेषण। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि आज के इस सत्र में हम किन-किन विषयों पर चर्चा करने वाले हैं। पिछड़ा वर्ग नीति को लेकर के एक न्यूज आया है, हम उस पर सबसे पहले चर्चा करेंगे। क्रीमी लेयर से कौन संबंधित है, इसको यहाँ पर समझाने का प्रयास किया गया है, हम उस न्यूज की भी यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। हिमालय में जलविद्युत परियोजनाएं क्यों जोखिम भरी है, इसको आधार बना करके एक न्यूज आया है, हम उसका भी यहाँ पर चर्चा करेंगे। संपत्ति मुद्रीकरण के प्रयास क्यों किए जा रहे हैं, इसको यहाँ पर समझाने का प्रयास किया गया है, हम इस न्यूज को भी देखेंगे। और सबसे अंतिम में इन विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर भी हम चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस सत्र को। आज के पेपर के पेज नंबर 11 पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है how was the backward class policy restored, और ये टॉपिक जीएस पेपर 2 पॉलिटी और गवर्नेंस से जुड़ा हुआ है। इस न्यूज में 105वें संविधान संशोधन की चर्चा की गई है। यह समझाने का प्रयास किया गया है कि आखिर इस संशोधन की हमें क्यों आवश्यकता पड़ी और इस संशोधन में क्या प्रमुख बातें हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 19 अगस्त को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा 105वें संविधान संशोधन को मंजूरी दे दी गई है, जिसका उद्देश्य राज्यों को सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों की पहचान करने की उनकी शक्ति को दोबारा से बहाल करना है। जैसा कि मैंने कहा कि इस न्यूज में यह समझाने का प्रयास किया गया है कि आखिर हमें इस संशोधन की आवश्यकता क्यों पड़ी, और इसको समझने के लिए आपको 102 संविधान संशोधन को समझना पड़ेगा। आप सभी जानते हैं कि 102वें अमेंडमेंट के द्वारा ही राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग बनाया गया है। इसके अलावा अनुच्छेद 342 ए के तहत यह निर्धारित किया गया था कि राष्ट्रपति राज्यपालों के परामर्श से प्रत्येक राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के संबंध में एसईबीसी यानी कि सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की एक सूची अधिसूचित करेंगे और इस सूची को केंद्रीय सूची कहा जाएगा। और यहां पर यह भी कहा गया कि एक बार जब ये सूची अधिसूचित हो जाएगी तो इसे केवल संसद में ही बदला जा सकता है, यानी कि इसमें बदलाव करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ संसद के पास था। यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि जब मराठा आरक्षण के ऊपर चर्चा हो रही थी सुप्रीम कोर्ट में, तो इसी को आधार बना करके सुप्रीम कोर्ट ने यह निष्कर्ष निकाला था कि 102वां संशोधन लागू होने के बाद राज्य पिछड़े वर्गों की पहचान नहीं कर सकते और केवल राष्ट्रपति ही ऐसा कर सकते हैं और संसद के द्वारा ही इस सूची में बदलाव किया जा सकता है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने यह साफ कर दिया कि राज्यों के पास अब ये पावर नहीं है कि वो इस सूची में बदलाव कर सकें, और इसी को देखते हुए राज्यों के द्वारा इसका विरोध किया गया, विपक्ष की पार्टियों के द्वारा भी इसका विरोध किया गया। और सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद यह जरूरी हो गया था कि अगर राज्यों को उनकी शक्ति वापस करनी है तो केंद्र को एक संविधान संशोधन पास करना होगा। और इसी को देखते हुए केंद्र के द्वारा एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक पेश किया गया और इसके पारित होने के बाद और राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त होने के बाद इसे 105वां संशोधन अधिनियम 2021 के रूप में अधिसूचित किया गया। तो यहां पर आपको समझना होगा कि जो 105वां अमेंडमेंट किया गया है वो कहीं ना कहीं 102वें अमेंडमेंट से जुड़ा हुआ है और इसमें जो बातें कही गई थी उसी के कारण राज्यों के पास जो ये पावर था कि वो अपने अपने राज्यों में सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों की पहचान कर सकते थे, वो पावर उनके पास से चला गया था। यहां पर यह भी समझाने का प्रयास किया गया है कि आखिर 105वां संशोधन क्या करता है, उसके द्वारा कौन-कौन से चेंजेस किए गए हैं। यहां पर यह कहा गया है कि 105वें संशोधन में यह कहा गया है कि राष्ट्रपति के द्वारा अधिसूचित एसईबीसी की जो सूची है वह केवल केंद्र सरकार के उद्देश्यों के लिए होगी और केंद्रीय सूची का अर्थ केवल केंद्र सरकार के द्वारा और उसके लिए तैयार सूची है। यानी कि यहां पर यह समझाने का प्रयास किया गया है कि केंद्रीय सूची का मतलब है ऐसी सूची जिसे केंद्र सरकार के द्वारा बनाया गया है और राज्यों में जो सूची है वो इससे अलग हो सकता है। और इसी बात को यहां पर क्लियर करते हुए कहा गया है कि प्रत्येक राज्य और केंद्र शासित प्रदेश कानून द्वारा अपने उद्देश्यों के लिए एसईबीसी की एक सूची तैयार कर सकता है, उसे बनाए रख सकता है और यह केंद्रीय सूची से भिन्न हो सकता है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहां पर एसईबीसी को कैसे परिभाषित किया जाता है, इस बहस को भी समाप्त करने का प्रयास किया गया है और इस संशोधन के द्वारा 102वें संशोधन में दी गई परिभाषा को भी बदला गया है। 102वें संशोधन में यह कहा गया था कि सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग ऐसे पिछड़े वर्ग होंगे जो अनुच्छेद 342 ए के तहत राष्ट्रपति के द्वारा जारी किए गए सूची में होंगे, यानी कि जिनका नाम इस सूची में होगा उन्हें ही सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़ा वर्ग माना जाएगा। ये कहना था 102वें संविधान संशोधन का। लेकिन यहां पर अब यह कह दिया गया है कि एसईबीसी यानी कि सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग वे वर्ग होंगे जिन्हें केंद्र सरकार या राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों के द्वारा इसी अनुच्छेद के तहत सूची में रखा गया है। यानी कि केंद्र सरकार के साथ साथ अगर किसी राज्य सरकार के द्वारा अपने यहाँ एक नई सूची बनाई जाती है और वहां पर जिन लोगों को सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों का दर्जा दिया जाता है उसे भी सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़ा वर्ग माना जाएगा, ना कि सिर्फ केंद्र सरकार की सूची में दिए गए नाम को ही सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग माना जाएगा। तो यहां पर उन सारी बातों को क्लियर कर दिया गया है जिसके कारण सुप्रीम कोर्ट ने अपना यह निर्णय दिया था। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है ये।
आइए एक और न्यूज की यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 11 पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है what has the Supreme Court rule on creamy layer, और ये टॉपिक भी जीएस पेपर 2 पॉलिटी और गवर्नेंस से जुड़ा हुआ है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है। यहां पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा क्रीमी लेयर को लेकर के जो बातें कही गई हैं उनको समझाने का प्रयास किया गया है। बहुत ही डिटेल में अपनी बातें कही गई हैं। तो आइए देख लेते हैं कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बातें हैं। जैसा कि आप सभी जानते होंगे, 24 अगस्त को न्यायमूर्ति एल नागेश्वर राय के नेतृत्व में सर्वोच्च न्यायालय की एक खंडपीठ ने यह कहा कि पिछड़े वर्ग की क्रीमी लेयर की पहचान के लिए आर्थिक मानदंड ही एकमात्र आधार नहीं हो सकते और अन्य कारक जैसे सामाजिक उन्नति, शिक्षा, रोजगार को भी ध्यान में रख करके क्रीमी लेयर का चयन किया जाना चाहिए। बहुत ही बड़ी बात यहां पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कही गई है। यहां पर यह भी बताया गया है कि आखिर ये जो फैसला सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया है वह किस मामले में दिया गया है। यहां पर बताया गया है कि यह फैसला हरियाणा पिछड़ा वर्ग सेवाओं में आरक्षण और शैक्षणिक संस्थानों में प्रवेश अधिनियम के तहत 2016 और 2018 में राज्य सरकार के द्वारा दो अधिसूचनाओं को चुनौती देते हुए हरियाणा पिछड़ा वर्ग कल्याण महासभा के एक समूह के द्वारा दायर किए गए एक रिट याचिका के निर्णय में आया है। और यहां पर यह समझाया गया कि आखिर ये अधिसूचनाएं क्या थीं। आइए समझ लेते हैं। यहां पर इस अधिनियम की धारा 5(2 का जिक्र किया गया है, जिसके अनुसार वहां पर राज्य सरकार ने क्रीमी लेयर को डिफाइन किया। इस धारा में यह कहा गया है कि वे परिवार जिनका वार्षिक आय 3 लाख रुपए से कम होगा, उनके बच्चों को सेवाओं में और शिक्षण संस्थाओं में आरक्षण का लाभ पहले मिलेगा। उसके बाद जो शेष कोटा बचेगा उसमें उन लोगों को लाभ दिया जाएगा जिनका आय 3 लाख रुपए से अधिक लेकिन 6 लाख रुपए प्रति वर्ष से कम है। और जो परिवार जिनका आय 6 लाख से ज्यादा है उन्हें क्रीमी लेयर माना जाएगा और उन्हें आरक्षण का कोई भी लाभ नहीं दिया जाएगा। तो ये सारी बातें जो है इस अधिनियम के तहत धारा 5(2 में कही गई थी और इसी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में ये याचिका दायर की गई थी। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने इन दोनों अधिसूचनाओं को खारिज कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि धारा 5(2 स्पष्ट रूप से सिर्फ आर्थिक आधार पर क्रीमी लेयर का चयन करता है, जबकि क्रीमी लेयर का चयन करते समय आर्थिक के साथ-साथ सामाजिक और अन्य कारकों को भी ध्यान में रखा जाना चाहिए। अब यहां पर आपको ये ध्यान में रखना है कि आखिर ये क्रीमी लेयर कौन है और क्या सुप्रीम कोर्ट ने इसको लेकर के कुछ जजमेंट दिया है। यहां पर क्रीमी लेयर को समझाने का प्रयास किया गया है कि आखिर ये अवधारणा कब आई और यहां पर जिक्र होता है इंदिरा साहनी के मामले का। आप सभी को याद होगा कि 16 नवंबर 1992 को 9 न्यायाधीशों की बेंच के द्वारा इंदिरा साहनी मामले में फैसले के समय क्रीमी लेयर की अवधारणा को पेश किया गया था।
इस फैसले में मंडल आयोग की रिपोर्ट के आधार पर सरकार के द्वारा जो अन्य पिछड़ा वर्ग को 27% का आरक्षण दिया गया था उसे बरकरार रखा गया था, यानी कि न्यायालय ने उस फैसले को बरकरार रखा। लेकिन यहीं पर अदालत ने यह भी कहा कि पिछड़ा वर्गों में उन वर्गों का पहचान किया जाना भी बहुत ही जरूरी है जो सामाजिक और आर्थिक रूप से काफी उन्नत हैं, जिससे कि आरक्षण का फायदा उन लोगों को मिल सके जो इसके हकदार हैं। और उसी समय सुप्रीम कोर्ट ने क्रीमी लेयर के पहचान करने की अवधारणा को पेश किया और अदालत का मानना था कि ये धनी और उन्नत सदस्य पिछड़े वर्गों के बीच में क्रीमी लेयर बनाते हैं। यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकारों को क्रीमी लेयर की पहचान करने और उन्हें आरक्षण से बाहर रखने के निर्देश दिए थे, लेकिन केरल जैसे कुछ राज्यों ने तुरंत इस फैसले को लागू नहीं किया था। और इसी के कारण सन 2000 में इंदिरा साहनी के दूसरे मामले में सुप्रीम कोर्ट ने क्रीमी लेयर को लेकर के बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला दिया और यहां पर उन्होंने ये क्लियर करने का प्रयास किया कि आखिर किस आधार पर क्रीमी लेयर का चयन किया जाना चाहिए। इंदिरा साहनी के द्वितीय केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि पिछड़े वर्ग के वे व्यक्ति जो IAS हैं, आईपीएस हैं या अखिल भारतीय सेवाओं जैसी उच्च सेवाओं पदों पर आसीन हैं, ऐसे व्यक्तियों को बिना किसी जांच के क्रीमी लेयर के रूप में माना जाना चाहिए और उन्हें आरक्षण का कोई लाभ नहीं दिया जाना चाहिए, क्योंकि वे सामाजिक उन्नति और आर्थिक स्थिति के उच्च स्तर पर पहुंच गए हैं। अपने निर्णय में सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि पर्याप्त आय वाले वे लोग जो दूसरों को रोजगार देने की स्थिति में हैं, यानी कि उनकी आर्थिक स्थिति बहुत ही अच्छी है, उन्हें भी क्रीमी लेयर के रूप में माना जाना चाहिए और उन्हें भी आरक्षण का लाभ नहीं मिलना चाहिए। इसी तरीके से यह कहा गया कि पिछड़े वर्ग के वे व्यक्ति जिनके पास उच्च कृषि जोत है या जो निर्धारित सीमा से अधिक संपत्ति से आय प्राप्त कर रहे हैं, उन्हें भी आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाना चाहिए। यानी कि वैसे लोग जिनके पास बहुत ज्यादा जमीन है या फिर बहुत ज्यादा संपत्ति है जिसका उपयोग करके वे अच्छा खासा पैसा कमाते हैं, उन्हें भी आरक्षण का लाभ नहीं मिलना चाहिए। और ये सारे श्रेणियों में आने वाले लोगों को पिछड़े वर्ग से बाहर रखा जाना चाहिए और वे लोग जिन्हें आरक्षण की सख्त जरूरत है उन्हें ही आरक्षण दिया जाना चाहिए। ये सारी बातें सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा साहनी के द्वितीय मामले में कही। इस प्रकार इंदिरा साहनी के केस को अगर हम ध्यान से देखते हैं तो यहां पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह क्लियर कर दिया गया है कि जब भी कोई राज्य क्रीमी लेयर का पहचान करेगा तो वह केवल धन के बिना पर नहीं बल्कि शिक्षा और रोजगार सहित सामाजिक उन्नति के आधार पर क्रीमी लेयर का पहचान करेगा। केवल आर्थिक स्थिति के आधार पर क्रीमी लेयर की पहचान करना सही नहीं होगा। यहां पर आपको यह भी देखना होगा कि वो व्यक्ति शिक्षा के मामले में, रोजगार के मामले में, सामाजिक उन्नति के मामले में भी आगे है कि नहीं। और इसी को आधार बनाकर के सुप्रीम कोर्ट ने इन अधिसूचनाओं को खारिज कर दिया। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट यहां पर बात कही गई है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। यहां पर इंदिरा साहनी केस का चर्चा किया गया है और सबसे अंतिम में यह बताने का प्रयास किया गया है कि कितना डिफिकल्ट हो जाता है क्रीमी लेयर की पहचान करना। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो निर्णय लिए गए हैं उसमें यह साफ-साफ कहा गया है कि अगर किसी व्यक्ति को आरक्षण के लाभ से दूर करना है, यानी कि क्रीमी लेयर में उसको डालना है, तो वहां पर सिर्फ उसकी आर्थिक स्थिति को नहीं देखा जाना चाहिए, बल्कि उसकी सामाजिक, शैक्षणिक और रोजगार के स्थिति को देख करके उसे आरक्षण के लाभ से दूर करना चाहिए। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 6 पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है why are the hydro power projects in the Himalaya risky, और ये टॉपिक जीएस पेपर 3 इन्वायरमेंट और डिजास्टर मैनेजमेंट से जुड़ा हुआ है। तो आइए देख लेते हैं कि इस न्यूज में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट बातें कही गई हैं। आप सभी को पता होगा कि अभी कुछ ही दिनों पहले पर्यावरण मंत्रालय ने सुप्रीम कोर्ट से यह कहा था कि वह इस क्षेत्र में 7 जल विद्युत परियोजनाओं के साथ आगे बढ़ सकता है, जो कथित तौर पर निर्माण के उन्नत चरणों में है। और इन प्रोजेक्ट्स में से एक प्रोजेक्ट वही है जो फरवरी में बाढ़ से क्षतिग्रस्त हो गया था, यानी कि यहां पर बात हो रही है उत्तराखंड के जोशीमठ में 512 मेगावाट की तपोवन विष्णुगढ़ परियोजना की। तो यहां पर पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा यह कहा गया है सुप्रीम कोर्ट में कि कम से कम 7 जल विद्युत परियोजनाएं ऐसी हैं जो कि अपने उन्नत चरणों में हैं और उन्हें जो है बंद नहीं किया जाना चाहिए, उनके निर्माण को चालू रखा जाना चाहिए। और इसी को लेकर के यह समझाने का प्रयास किया गया है इस न्यूज में कि किस तरीके से सरकार का ये जो फैसला है वह इन राज्यों के लिए अच्छा नहीं है। यहां पर हिमालय में जल विद्युत परियोजनाओं के इतिहास को समझाने का प्रयास किया गया है। आप सभी जानते होंगे कि 2013 में केदारनाथ में जो बाढ़ आई थी उसमें कम से कम 5000 लोग मारे गए थे और इसी को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने उत्तराखंड में जल विद्युत परियोजनाओं के विकास पर रोक लगा दिया था। और यहां पर सुप्रीम कोर्ट का कहना था, जब तक यह पता नहीं चल जाता कि इन परियोजनाओं का कितना हाथ है इस प्राकृतिक आपदा में, तब तक इन परियोजनाओं को पूरा नहीं किया जा सकता। और इसी को देखते हुए पर्यावरणविद रवि चोपड़ा के नेतृत्व में 17 सदस्यीय एक कमेटी का गठन किया गया, जिनको अलकनंदा और भागीरथी बेसिन में 24 परियोजनाओं की भूमिका की जांच करनी थी कि आखिर इनके कारण वहां की पर्यावरण को कितना नुकसान हो रहा है।
यहां पर चोपड़ा समिति ने यह निष्कर्ष निकाला कि 24 में से 23 परियोजनाएं ऐसी हैं जिसके कारण इस क्षेत्र की पारिस्थितिकी को बहुत ही नुकसान उठाना पड़ रहा है। इन परियोजनाओं में 6 ऐसी परियोजनाएं थी जिसे निजी कंपनियों के द्वारा बनाया जा रहा था और इन कंपनियों ने इस आधार पर अपनी परियोजनाओं को पूरा करने का मांग रखा कि उनकी परियोजनाओं को केदारनाथ त्रासदी से पहले निर्माण करने की मंजूरी दे दी गई थी और इसीलिए उन्हें अपने निर्माण कार्य को जारी रखने की अनुमति दी जानी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की जांच करने के लिए एक नई समिति का गठन किया और भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कानपुर के विनोद तारे के नेतृत्व में एक समिति का गठन किया गया और इस समिति ने अपने रिपोर्ट में कहा कि ये जो परियोजनाएं हैं उनके द्वारा भी पर्यावरण को बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है। और आगे चल करके 2015 में पर्यावरण मंत्रालय ने बीपी दास के नेतृत्व में एक समिति का गठन किया और इस समिति ने पुराने समितियों के उलट अपना रिपोर्ट दिया और दास समिति ने कुछ डिजाइन में संशोधनों के साथ इन सभी छह परियोजनाओं को मंजूरी दे दी। तो आपको ये जानना बहुत ही जरूरी होगा कि आखिर वे कौन सी परियोजनाएं हैं जिसको पूरा करने के लिए सरकार यहां पर सुप्रीम कोर्ट से कह रही है। यहां पर यह भी समझाने का प्रयास किया गया है कि ऐसी परियोजनाओं के सामने क्या चुनौतियां हैं। आप सभी जानते हैं कि फरवरी में उत्तराखंड में जो बाढ़ आया था वह ग्लेशियर के टूटने के कारण आया था और इस बाढ़ में दो पन बिजली परियोजनाएं बिल्कुल तहस नहस हो गई थी। उसमें से एक थी ऋषिगंगा जल विद्युत परियोजना और दूसरा था तपोवन परियोजना। और यहाँ पर विशेषज्ञों का यह मानना था कि ग्लेशियर के पिघलने का कारण यही सारी परियोजनाएं हैं। इसके अलावा आप बार-बार सुनते होंगे कि उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में बादल फटने की घटनाएं होती हैं। ग्लेशियर के पिघलने के कारण वहां पर बहुत सारी छोटी-छोटी झीलों का निर्माण हो गया है, जिससे वहां पर आए दिन बाढ़ आते रहते हैं। और इस कारण से बहुत लोगों का ये मानना है कि इन परियोजनाओं से हमें जितना लाभ नहीं होता उससे ज्यादा नुकसान होता है, क्योंकि इसके कारण जिस तरीके से वहां पर प्रकृति का नुकसान हो रहा है वह आगे चल करके इन स्टेट्स के साथ-साथ हमारे देश के लिए बहुत ही खतरनाक हो सकता है। आइए एक और न्यूज की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 11 पर एक न्यूज आया जिसका शीर्षक है why is there a push for asset monetization, और ये टॉपिक जीएस पेपर 3 इकोनॉमी से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि वित्त मंत्री के द्वारा राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन की घोषणा की गई है और इसी को यहां पर समझाने का प्रयास किया गया है कि सरकार के इस फैसले से क्या हमारी इकोनॉमी को आगे बढ़ाने में कोई मदद मिलेगा? आखिर सरकार ऐसा क्यों कर रही है? इसके पीछे के क्या कारण हैं? यहां पर एक सवाल उठाया गया है कि आखिर सरकार के द्वारा संपत्ति मुद्रीकरण के लिए प्रयास क्यों किए जा रहे हैं? हवाई अड्डों, सड़कों, कोयला खदानों और होटलों जैसी सार्वजनिक संपत्तियों को पट्टे पर देने से सरकार को क्या उम्मीद है और क्या यह आर्थिक गतिविधियों को बढ़ावा देने में मदद कर सकेगा? यहां पर यह समझाने का प्रयास किया गया कि आखिर यह राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन योजना है क्या। अगर हम इस योजना की बात करें तो यहां पर सरकार के द्वारा सार्वजनिक संपत्तियों की एक सूची बनाई जाएगी जिन्हें निजी निवेशकों को पट्टे पर दिया जाएगा। यहां पर आपको ध्यान में रखना है कि केवल ब्राउन फील्ड संपत्तियां, यानी कि ऐसी संपत्तियां जो पहले से ही चालू हैं, उन्हें ही एमएनपी के तहत पट्टे पर देने की योजना है। महत्वपूर्ण बात यह है कि इस योजना के तहत सरकार का यह कहना है कि इन संपत्तियों को सिर्फ पट्टे पर दिया जाएगा, यानी कि लीज पर दिया जाएगा। सरकार इनकी मालिकाना हक को नहीं छोड़ रही है, यानी कि सरकार निजी क्षेत्र में इनके स्वामित्व का कोई भी हस्तांतरण नहीं करेगी। सरकार एक निश्चित अवधि के लिए इन संपत्तियों को निजी क्षेत्र को उपयोग करने के लिए देगी और इसके बदले में सरकार को एक अच्छी खासी कमाई होगी। और ये अवधि पूरा होने के बाद सरकार इन संपत्तियों को इन कंपनियों से वापस ले लेगी अगर इन पट्टों को आगे नहीं बढ़ाया जाता है तो। तो यहां पर सरकार का ये कहना है कि सरकार इन संपत्तियों को बेच नहीं रही है, बल्कि सरकार इन्हें लीज पर दे रही है, जिससे सरकार को अच्छा खासा कमाई हो सकता है। यहां पर यह समझाने का प्रयास किया गया है कि क्या एमएनपी से अर्थव्यवस्था को मदद मिलेगा। जैसा कि मैंने कहा कि सरकार का मानना है कि अगर सार्वजनिक संपत्तियों को निजी निवेशकों को पट्टे पर दिया जाएगा तो इन संपत्तियों को बनाने में जो पूंजी लगाई गई है वो पूंजी आसानी से निकल जाएगी। यहां पर एग्जाम्पल देते हुए समझाने का प्रयास किया गया है कि अगर सरकार किसी रोड को बनाती है और उस रोड को बनाने में अगर वो सौ रुपए का खर्च करती है तो इस सौ रुपए को निकालने में उसे दस साल लग जाते हैं। यहाँ पर सरकार के द्वारा इस रोड पर टोल प्लाजा का निर्माण किया जाता है, लेकिन इस टोल प्लाजा से कमाई इतनी कम होती है कि पूरा पैसा निकालने में लगभग दस वर्षों का समय लग सकता है। लेकिन यहाँ पर सरकार का कहना है कि वह अगर इस रोड को किसी निजी कंपनी को तीस वर्षों के लिए लीज पर दे देगी तो यहाँ पर सरकार को उस कंपनी के द्वारा सौ रुपए से ज्यादा का रेंट दिया जाएगा, यानी कि पैसा दिया जाएगा, जिससे यहाँ पर जो सौ रुपए लगाया गया है वो भी निकल जाएगा और इसके अलावा सरकार को कुछ और पैसों का भी लाभ हो सकता है। यहाँ पर अगर सरकार तुरंत इस पैसे को निकाल लेती है तो इसी सौ रुपए का इस्तेमाल वह किसी दूसरी परियोजना में करेगा, जिससे कि हमारे देश में जो इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर के काम होता है वो और तेज गति से हो पाएगा। तो यहाँ पर सरकार के अपने तर्क हैं। इस न्यूज में इसके खतरे को भी समझाने का प्रयास किया गया है।
यहां पर जो सबसे बड़ा खतरा है वो है भ्रष्टाचार। यहां पर कहा जा रहा है कि जिन कंपनियों को यह सरकारी संपत्ति दी जाएगी वे कंपनियां अक्सर राजनीतिक प्रभाव के अंदर काम करती हैं और इसीलिए इनके लीज को पाने के लिए भ्रष्टाचार हो सकता है। उन्हीं निजी निवेशकों को यहां पर यह संपत्ति मिलेगी जो इन राजनीतिक दलों को, इन अफसरों को पैसा देंगे। तो यहां पर सबसे बड़ा जो खतरा है वो भ्रष्टाचार का है। उसके अलावा यहां पर विपक्ष के द्वारा यह भी आरोप लगाए जा रहे हैं कि इसके जरिए सरकार कुछ व्यवसायियों को फायदा पहुंचाना चाहती है, यानी कि ये सारी की सारी संपत्तियां कुछ निजी कंपनियों के हाथों में चली जाएंगी, जिससे कि मोनोपोली का निर्माण हो सकता है। इसके अलावा यहां पर जो तीसरी चिंता है वो है उच्च कीमतें, यानी कि हाई प्राइस। आप सभी जानते हैं कि सरकार के द्वारा हवाई अड्डों, रेलवे स्टेशन, सड़कों और अन्य सार्वजनिक उपयोगिता के उद्योगों को निजी निवेशकों को पट्टे पर देने की योजना बनाई जा रही है और यहां पर कहा जा रहा है कि इसके कारण इन सभी के कीमतों में भारी उछाल होगा, यानी कि हवाई अड्डे, रेलवे और सड़कों का उपयोग जो है महंगा हो जाएगा, क्योंकि इन कंपनियों के द्वारा अधिक लाभ कमाने के लिए लोगों से ज्यादा कीमतें वसूली जाएंगी। जो चौथी बात यहां पर यह कही जा रही है वो प्रतिस्पर्धा से जुड़ा हुआ है। यहां पर कहा गया है कि यदि सरकार अधिक प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने के लिए कदम उठाए बिना सार्वजनिक उपयोगिता का नियंत्रण केवल निजी कंपनियों को सौंप देती है तो इससे उपभोक्ताओं को खराब परिणाम मिल सकते हैं। यानी कि आसानी से सार्वजनिक संपत्तियों को निजी हाथों में देने से मार्केट में मोनोपोली जैसी स्थिति बन सकती है। तो ये सारे कारण भी यहाँ पर बताने का प्रयास किया गया है कि जो सरकार करने जा रही है उसके क्या खतरे हैं। यहाँ पर आगे के राह के ऊपर भी चर्चा की गई है और कहा गया है कि सरकार के द्वारा जो योजना लाई गई है उसकी सफलता निजी निवेशकों के बीच ब्राउनफील्ड सरकारी संपत्तियों की मांग पर निर्भर करता है। यहाँ पर एयर इंडिया का एग्जाम्पल दिया गया है, यानी कि यहाँ पर यह समझाने का प्रयास किया गया है कि ये निजी कंपनियां उन्हीं सरकारी कंपनियों को लीज पर लेंगी जिनकी मांग ज्यादा है, जैसे रेलवे, जहां पर उनके फायदा होने का चांस बहुत ही ज्यादा है। तो इन सभी बातों की यहाँ पे चर्चा की गई है और यहाँ पे समझाने का प्रयास किया गया है कि आखिर सरकार का क्या कहना है, इसमें क्या रिस्क है और हम इसको लेकर के आगे कैसे बढ़ सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, इसको भी आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे। आइए अब आज के विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों को देख लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, कोर्ट ने क्यों कहा कि पिछड़ा वर्ग में अमीरों की पहचान के लिए आर्थिक मानदंड ही एकमात्र आधार नहीं हो सकता, इस कथन पर चर्चा करें। तो इस पर हमने चर्चा किया है। यहाँ पर जब आप अपने उत्तर को लिखेंगे तो भूमिका में हरियाणा पिछड़ा वर्ग सेवाओं में आरक्षण और शैक्षणिक संस्थानों में प्रवेश अधिनियम की चर्चा करेंगे और मुख्य भाग में इंदिरा साहनी केस में जो सुप्रीम कोर्ट ने क्रीमी लेयर को लेकर के बातें कही थी उसका भी आप उल्लेख करेंगे। आइए देख लेते हैं दूसरे क्वेश्चन को। दूसरा क्वेश्चन है, हिमालय में जल विद्युत परियोजनाएं जोखिम भरी क्यों है, चर्चा करें। जब आप इसका उत्तर लिखेंगे तो भूमिका में इन क्षेत्रों में होने वाली प्राकृतिक आपदा पर चर्चा करेंगे। बहुत सारी ऐसी आपदाएं हैं जो हाल फिलहाल ही हुई हैं, आप उसका यहाँ पर जिक्र कर सकते हैं। और मुख्य भाग में हिमालय में जल विद्युत परियोजनाओं के इतिहास का उल्लेख करेंगे। बहुत सारी कमेटियां बनाई गई हैं, आप उसका यहाँ पर उल्लेख कर सकते हैं। इससे होने वाली क्षति का उल्लेख कर सकते हैं और आसानी से अपने उत्तर को लिख सकते हैं। आशा करता हूं कि आपको आज का ये समाचार विश्लेषण पसंद आया होगा। सारे टॉपिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, इसको आप लोग रिवाइज कर लेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पर मेरे द्वारा बताई गई हैं, आप उनको ध्यान में रखेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं समाचार विश्लेषण के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।